प्रिय छात्रों, स्वागत है आपके अपना यूट्यूब चैनल BCC RAKHAHI में। आज हम लोग प्रश्नावली 3.5 का तीन का क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन हल करेंगे। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑल कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलते रहे। तो आइए हम लोग प्रश्न को देखते हैं। निम्न रैखिक समीकरण, समीकरणों के युग्म को प्रतिस्थापन एवं वज्र गुणन विधि से हल कीजिए, यानी प्रतिस्थापन और वज्र गुणन दोनों विधि से हल कीजिए और हल कीजिए। किस विधि को आप अधिक उपयुक्त मानते हैं? देखिए, वज्र गुणन और प्रतिस्थापन विधि दोनों विधि आप जानते हैं, तो आपको दोनों विधि से हल करने की क्या जरूरत है। आप देखिए, इतना समझिए कि ये जो है क्वेश्चन आप दोनों विधि से पिछला चैप्टर में हल कर चुके हैं, तो दोनों विधि से क्या आप एक ही विधि से हल करिए, क्योंकि वज्र गुणन विधि या प्रतिस्थापन विधि, तो वज्र गुणन तो इसी चैप्टर में चल रहा है, तो आप क्या करें, प्रतिस्थापन विधि से हल कर दीजिए कि कौन सी विधि आपको अधिक उपयुक्त लगता है, कौन सी विधि जो है आपको सही लगता है, वो आपके ऊपर है, जो आसान लगता है उसको क्यों ना करें, हमें भास्ट जाने की क्या ज़रूरत है। तो आइए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन। यहाँ क्या कह रहा है, तीन नंबर क्वेश्चन है आपका, तीन नंबर, आठ एक्स प्लस पाँच वाई इजकल टू नौ हो गया। ये इसको मान लीजिए आप समीकरण एक। दूसरा आप देखिए, तीन एक्स प्लस दो वाई इजकल टू चार, ये समीकरण हो गया दो, समीकरण दो। तो आपको कौन किस विधि से हल करनी है, कौन सी विधि, प्रतिस्थापन विधि। तो यहाँ क्या करते हैं, आप लिख सकते हैं प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन स्थापन विधि से हल, प्रतिस्थापन विधि, प्रतिस्थापन विधि, विधि से हल, ठीक, प्रतिस्थापन विधि से हल। देखिए आप, तो यहाँ एक से, अब समीकरण एक से लेके चलिए, चूंकि समीकरण एक से, एक से आपका समीकरण क्या है, एक, देखिए एक से, समीकरण एक से हम चलेंगे। समीकरण एक कितना है आपका, आठ x plus five y equal to nine. अब यहाँ देखिए आठ एक्स इधर ले लीजिए, आठ एक्स बराबर नाइन माइनस, इधर प्लस है तो इधर आकर माइनस फाइव वाई, ठीक है, इधर क्या हो जाएगा माइनस फाइव वाई, इधर एक्स। अब यहाँ एक्स कॉमन ले लेते हैं तो नाइन बटा फाइव वाई ये हो गया। इधर गुना में है, इसमें देखिए यहाँ गुना छिपा रहता है, यहाँ गुना छिपा रहता है, लेकिन आपको ये समझिए दोनों चर अचर शब्द है तो यहाँ समझिए कि गुना छिपा रहता है, तो यहाँ गुना छिपा रहता है। तो यहाँ जब क्या करेंगे, एक्स इधर कॉमन ले लेंगे तो इधर गुना में है तो इधर भाग में हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। तो x का मान समीकरण किसमें रख देंगे आप, समीकरण दो में रख दीजिए। चूंकि चाहे अब लिख दीजिए या चूंकि लिखिए, अब अब x का मान समीकरण दो में रखने पर रखने पर x का मान किसमें, समीकरण दो में रखने, x का मान समीकरण दो में रखिए। दो कितना है आपका समीकरण, यहाँ देखिए थ्री एक्स प्लस दो y equal to four, three x plus दो वाई इक्वल टू चार, थ्री यहाँ इंटू नौ minus five y equal to आठ प्लस दो वाई इक्वल टू चार। यहाँ देखिए ये कटने वाला नहीं है तो मल्टीप्लाई इसको कर दीजिए आप, तीन तीर नौ तीर के सत्ताईस माइनस पाँच तिहाई पंद्रह, वाई है तो वाई बटा आठ तो आठ प्लस दो वाई है तो दो वाई दे दीजिए इक्वल टू फोर। यहाँ एक मान के दोनों का एलसीएम तोड़ दीजिए आठ, सत्ताईस माइनस पंद्रह वाई। अब देखिए यहाँ यहाँ एक मान लिए तो मान सकते हैं आप, चाहे तो इस पर लिख दीजिए, इधर लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। अगर यहीं लिख देते हैं तो कोई फर्क नहीं। आठ दूना सोलह, आठ एकम आठ, आठ दूना सोलह, सोलह वाई इक्वल टू फोर है तो फोर दे दीजिए। यहाँ एक लेके क्रॉस मल्टीप्लाई गुना करिए आप, तो क्रॉस मल्टीप्लाई इसको गुना करते हैं तो यहाँ क्या हो जाएगा सत्ताईस, यहाँ एक लेकर इसको सत्ताईस माइनस पंद्रह वाई प्लस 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 सोलह वाई इक्वल टू आठ चौक के बत्तीस, बत्तीस ये हो गया। अब यहाँ क्या करेंगे, यहाँ बत्तीस यानी सोलह बत्तीस हो गया तो सत्ताईस इधर प्लस में है तो इधर जाएगा तो माइनस में, और पंद्रह जो घटेगा सोलह में से तो प्लस वो एक वाई, ये एक नहीं भी लिखेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ तीन बत्तीस इधर प्लस में सत्ताईस है तो इधर आएगा तो माइनस सत्ताईस, यहाँ ये हो गया। वाई जो हो गया आपका इधर कॉमन। अब सत्ताईस में बत्तीस में से सत्ताईस घटेगा तो कितना बचेगा पाँच, वाई का मान कितना निकल गया पाँच। अब वाई का मान आपका पाँच आ गया। अब यहाँ देखिए वाई का मान अब आप समीकरण एक में रख दीजिए। समीकरण एक आपका कितना है आठ एक्स प्लस पाँच वाई बराबर नौ। वाई का मान क्या करेंगे समीकरण एक में रख देंगे। वाई का मान y का मान समीकरण एक में एक में रखने पर, एक में रखने पर आपका समीकरण एक क्या है, आठ एक्स प्लस पाँच वाई, आठ एक्स प्लस पाँच वाई is equal to nine, now, nine यानी नौ। उसके बाद अब देखिए एक्स वाई का मान रखना है तो आठ एक्स प्लस पाँच गुने वाई का मान कितना है, पाँच is equal to नौ, आठ एक्स प्लस पचा पच्चीस is equal to कितना, नौ। अब यहाँ देखिए आठ एक्स यहाँ प्लस में है तो आपका प्लस में ये है, तो उसके बाद क्या करेंगे, उधर ले जाएंगे तो नौ इधर प्लस में है तो इधर आकर माइनस पच्चीस, प्लस में पच्चीस इधर है तो इधर आएगा तो माइनस पच्चीस, आठ एक्स is equal to अब पच्चीस में से आप पच्चीस में से नौ को घटाइए तो माइनस पच्चीस में से अगर आपका नौ घट जाता है तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस सोलह, माइनस आपका सोलह हो जाएगा। तो माइनस सोलह आपका ये है, तो एक्स आप क्या करिए, कॉमन ले लीजिए, यहाँ एक्स को आप कॉमन ले लीजिए तो माइनस सोलह इधर बटा आठ काट दीजिए, आठ दूना सोलह, तो एक्स बराबर माइनस दो। देखिए आपका एक्स का मान कितना निकल गया, माइनस दो, एक्स का मान कितना, माइनस दो, आप ये आंसर दे सकते हैं। और वाई का मान, वाई का मान कितना आया, वाई का मान पाँच, ये भी आंसर दे सकते हैं। एक वाई, वाई का मान पाँच आंसर और एक्स का मान माइनस दो आंसर, ये आपका आंसर हो जाएंगे। हो गया। अब ब्रज और प्रतिस्थापन विधि दोनों कह रहा है, तो ब्रज गुणन विधि से अगर हल करना है तो देखिए यहाँ ये क्वेश्चन जो बनाया गया है, आदित्य हल हो या ना हो उससे आपको नहीं मतलब देखना है, सिर्फ ब्रज गुणन एक्स, एक्स और ए, ए वन ए टू छाट देना है। ए वन ए टू छाटने के बाद आप क्या करिए, डायरेक्ट उसको क्या करिए, एक्स का सूत्र लगाकर उस पर हल कर सकते हैं। ओके, तो फिर हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में।